नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज का यह वीडियो आपके यूपी टेट एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में आज हम बाल विकास के अति महत्वपूर्ण टॉपिक देखेंगे जिनसे हर बार यूपी टेट के एग्जाम में प्रश्न बनता है। तो आप सभी लोग इस वीडियो को ध्यान से देखिए और लास्ट तक देखिए, क्योंकि केवल इसी एक वीडियो से आपका बाल विकास में पाँच से लेकर छः नंबर तैयार हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और पहला पॉइंट देख लेते हैं। पहला पॉइंट है दोस्तों बुद्धिलब्धि। इससे संबंधित हर बार एग्जाम में प्रश्न बनता है। दो तरह से प्रश्न पूछा जाता है। एक तो आपसे इसमें बुद्धिलब्धि का सूत्र पूछ लेगा, दूसरा आपसे सवाल पूछ सकता है। अगर आपसे केवल सूत्र पूछेगा तो आप लिखेंगे बुद्धिलब्धि बराबर मानसिक आयु बटा वास्तविक आयु गुणे सौ। यह बुद्धिलब्धि निकालने का सूत्र होता है, इसे आप लोग अच्छे से याद कर लीजिए, ठीक है। दूसरा आपसे सवाल पूछ सकता है। सवाल अगर पूछेगा तो कैसे पूछेगा? आपसे पूछेगा कि किसी बच्चे की मानसिक आयु दस वर्ष है या बारह वर्ष है और वास्तविक आयु चौदह वर्ष है, तो आप बुद्धिलब्धि निकालिए। तो आप क्या करेंगे, इसी सूत्र पे मान रख देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। क्या करेंगे, मानसिक आयु के स्थान पे मानसिक आयु लिख देंगे, बटा लगा के वास्तविक आयु के स्थान पे वास्तविक आयु कर देंगे और गुणा सौ कर देंगे और सवाल को हल कर लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों इसमें दो प्रकार से प्रश्न बनता है, इसे आप लोग अच्छे से समझ लीजिए। चलिए अब दूसरा पॉइंट क्या है उसे भी हम देख लेते हैं। दूसरा पॉइंट है दोस्तों टर्मन के अनुसार बुद्धिलब्धि का वर्गीकरण। इससे संबंधित भी हर बार प्रश्न बनता है यूपी टेट के एग्जाम में। कैसे बनता है, आपसे पूछेगा कि प्रतिभाशाली बालकों की बुद्धिलब्धि कितनी होती है, या आपसे पूछ सकता है कि प्रखर बुद्धि के बालक जो होते हैं उनकी बुद्धिलब्धि कितनी होगी। तो आप कैसे बताएंगे, आप जब इसे याद किए रहेंगे तभी बता पाएंगे। तो चलिए इसे आप लोग जल्दी से याद कर लीजिए। देखिए दोस्तों, प्रतिभाशाली जो बालक होते हैं उनकी आईक्यू जो होती है या बुद्धिलब्धि जो होती है वह 130 से अधिक होती है, और जो प्रखर बुद्धि के बालक होते हैं उनकी आईक्यू 121 से लेकर 130 तक होती है। ठीक है, इसे ध्यान से आप लोग देख लीजिए, याद कर लीजिए। नेक्स्ट पॉइंट है तीव्र बुद्धि। तीव्र बुद्धि अगर पूछा जाए तो 111 से लेकर 120 आईक्यू वाले जो बच्चे होते हैं वह तीव्र बुद्धि के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है सामान्य बुद्धि। अगर आपसे सामान्य बुद्धि के बारे में पूछा जाएगा तो आपका जवाब होगा इक्यानवे से लेकर 110 आईक्यू जिसकी होती है वह सामान्य बुद्धि का होता है। नेक्स्ट है मंद बुद्धि। इसे भी आप देख लीजिए ताकि कोई भी प्रश्न आपसे छूटे ना, ठीक है। मंद बुद्धि अगर आपसे पूछेगा तो इसका जवाब होगा इक्यासी से लेकर नब्बे तक की जिसकी आईक्यू होती है वह मंद बुद्धि का बालक होता है।
अल्प बुद्धि के बारे में अगर आपसे पूछेगा तो आपका जवाब होगा इकहत्तर से लेकर अस्सी के बीच जिसकी आईक्यू होती है वह अल्प बुद्धि का बालक होता है। आईक्यू निकालने का सूत्र आपको पता ही है, मानसिक आयु बटा वास्तविक आयु गुणे सौ। इस पर आप मान रख देंगे, आपका आईक्यू आ जाएगा। नेक्स्ट है जड़ बुद्धि। जड़ बुद्धि की बुद्धिलब्धि इकहत्तर से कम होती है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों इससे भी आपका एक प्रश्न जरूर पूछा जाएगा, तो इसे भी आप लोग अच्छे से देख लीजिए। एग्जाम से पहले इस वीडियो को आप लोग जरूर रिवाइज कर लीजिएगा। चलिए अब हम नेक्स्ट पॉइंट पर चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्या है, पियाजे से संबंधित है दोस्तों। पियाजे द्वारा दिया गया संज्ञानात्मक विकास से संबंधित है, तो इसे भी आप लोग देख लीजिए। इसमें दोस्तों प्रश्न कैसे बनता है पहले इसे देख लीजिए। इसमें भी आपसे पूछ लेगा कि संवेदीगामक अवस्था का समय क्या है, या आपसे पूछ सकता है कि मूर्त संक्रियात्मक अवस्था का समय क्या होता है, तो आप क्या बताएंगे। तो इसे भी आप लोग अच्छे से याद कर लीजिए ताकि एग्जाम में आपका कभी गलत ना हो। देखिए दोस्तों, पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास को चार चरणों में बांटा है। पहला चरण है, उन्होंने बताया है कि पहला चरण होता है विकास का संवेदी गामक अवस्था, ठीक है। इसका जो समय इन्होंने निर्धारित किया था वह है जीरो से लेकर या जन्म से लेकर दो वर्ष तक के जो बच्चे होते हैं वे संवेदी गामक अवस्था में होते हैं, ठीक है। इसे आप लोग अच्छे से याद कर लीजिए। दूसरा है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। इसका जो समय निर्धारित किया गया है वह है दो से लेकर सात वर्ष तक के जो बच्चे होते हैं वह पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में होते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, इसका जो समय है वह सात वर्ष से लेकर ग्यारह वर्ष तक के बीच में जो बच्चे होते हैं वह मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में होते हैं। इसे भी आप लोग अच्छे से याद कर लीजिए। और लास्ट है आपका औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। इसका जो समय पियाजे ने निर्धारित किया है वह है ग्यारह वर्ष से लेकर पंद्रह वर्ष के बीच में जो बच्चे होते हैं वह औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में होते हैं। तो ये चार पॉइंट पियाजे से संबंधित है, इनसे भी हर बार एक प्रश्न जरूर बनता है और इस बार भी आपको देखने को मिलेगा। चलिए नेक्स्ट अब देखते हैं अगला पॉइंट आपका क्या है। अगला पॉइंट है दोस्तों आपका अधिगम संबंधी समस्या से। इससे भी हर बार एग्जाम में प्रश्न बनता है। इसमें कैसे प्रश्न पूछता है, इसमें आपसे पूछेगा डिसलेक्सिया किससे संबंधित है, और आपका जवाब होगा यह जो है पठन संबंधी विकार से संबंधित है। जो बच्चे डिसलेक्सिया से पीड़ित होते हैं उन्हें पढ़, पढ़ने में कठिनाई होती है, ठीक है। तो इसे आप लोग याद कर लीजिए, डिसलेक्सिया आपका पठन संबंधी विकार से संबंधित है। इससे संबंधित तीन चार पॉइंट और हैं, उसे भी देख लेते हैं, हो सकता है उसी से ही आपसे प्रश्न पूछ ले, इसलिए एक भी पॉइंट को आपको छोड़ना नहीं है। चलिए डिस्ग्राफिया अगर आपसे पूछेगा तो डिस्ग्राफिया आप बताएंगे यह जो है लेखन संबंधी विकार से संबंधित है। आपसे अगर पूछता है कि डिस्कैलकुलिया किससे संबंधित है तो आपका जवाब होगा डिस्कैलकुलिया गणना संबंधी विकार से संबंधित है।
ठीक है, तो ध्यान से आप लोग एक एक चीज देख लीजिए, वीडियो को आप लोग जो है ध्यान से देखिए, अच्छा लग रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर करिए। डिस्थीमिया किससे संबंधित है, आपसे प्रश्न अगर यह पूछेगा तो आपका जवाब होगा मूड डिसऑर्डर संबंधी विकार से संबंधित है डिस्थीमिया। आपसे अगर डिस्प्रेक्सिया पूछता है तो आपका जवाब होगा गतिक कौशलों में अधिगम निर्योग्यता से संबंधित है डिस, डिस्प्रेक्सिया। गतिक कौशलों में अधिगम निर्योग्यता से संबंधित है डिस्प्रेक्सिया। और लास्ट है डिस्फेजिया। डिस्फेजिया अगर पूछेगा कि यह किससे संबंधित है तो आपका जवाब होगा भाषा विकार से संबंधित है। ठीक है, तो डिस्फेजिया किससे संबंधित है? भाषा विकार से संबंधित है। तो यह भी पॉइंट आपका तैयार हो गया, इसे आप लोग एग्जाम से पहले जरूर रिवाइज करके जाइएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पॉइंट अब हम देखेंगे। नेक्स्ट है, महत्वपूर्ण है दोस्तों, इसे भी ध्यान से देखिए, अधिगम के प्रमुख सिद्धांत से संबंधित है। यह भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे भी हर बार प्रश्न बनता है। प्रश्न इसमें क्या बनेगा कि प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत किसने दिया है, तो आपका जवाब होगा प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत थॉर्नडाइक महोदय ने दिया है। अगर आपसे पूछेगा कि थॉर्नडाइक ने प्रयास एवं त्रुटि सिद्धांत का प्रयोग किस पर किया था, तो आपका जवाब होगा बिल्ली पर किया था। किस पर किया था थॉर्नडाइक ने? बिल्ली पर प्रयोग किया था। चलिए इसे भी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, दूसरा पॉइंट आपके सामने है, अनुबंधित अनुक्रिया उद्दीपक सिद्धांत किसने दिया था, तो आपका जवाब होगा इसे पावलोव ने दिया था। अनुबंधित अनुक्रिया उद्दीपक सिद्धांत किसने दिया था? पावलोव ने दिया था। और पावलोव ने इसका, ये सिद्धांत का प्रयोग किस पर किया था, तो आपका जवाब होगा कुत्ते पर किया था। तो पावलोव ने कुत्ते पर प्रयोग किया था। ठीक है, एक एक पॉइंट ध्यान से देख लीजिए, याद कर लीजिए। क्रिया प्रसूत अनुकूलन सिद्धांत किससे संबंधित है, यह प्रश्न अगर आपसे पूछता है तो आपका जवाब होगा स्किनर से संबंधित है। और अगर आपसे पूछता है कि स्किनर ने किस पर प्रयोग किया था, किस जीव पर प्रयोग किया था, तो आपका जवाब होगा चूहों पर प्रयोग किया था स्किनर ने। ठीक है, तो कितना इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप देख सकते हैं। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर करिए, कमेंट में बताइए कि आपको यह वीडियो कैसा लग रहा है। सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत अगर आपसे पूछता है तो आपका जवाब होगा कोहलर। कोहलर ने सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत दिया था और इन्होंने वनमानुषों पर अपना प्रयोग किया था। तो इस तरह से यह पॉइंट भी आपका कंप्लीट हो गया। अब एक पॉइंट और आपका बचता है, उसे भी हम देख लेते हैं। वह हमारा बाल विकास की अवधारणा से संबंधित है। ठीक है, इसमें दोस्तों कैसे प्रश्न पूछता है, इसमें आपसे शैशवावस्था का समय पूछ लेगा कि शैशवावस्था का समय क्या होता है, तो आप बताएंगे जन्म से लेकर छह वर्ष तक के जो बच्चे होते हैं वह शैशवावस्था में होते हैं। ठीक है, दूसरा पॉइंट आपसे अगर यह पूछता है कि बाल्यावस्था का समय क्या होता है, तो आप कहेंगे 6 से लेकर 12 वर्ष तक का जो समय होता है वह बाल्यावस्था होता है। बाल्यावस्था को गंदी आयु भी कहा जाता है, ठीक है। किशोरावस्था से संबंधित अगर प्रश्न पूछता है तो आप बताएंगे 12 से लेकर 18 वर्ष तक के जो बच्चे होते हैं वह किशोरावस्था से संबंधित होते हैं। लास्ट आपसे पूछ सकता है कि प्रौढ़ावस्था का समय बताइए, तो आप बताएंगे 18 से लेकर 40 वर्ष तक का जो समय होता है वह प्रौढ़ावस्था से संबंधित होता है। तो इस तरह से दोस्तों आपका यह वीडियो कंप्लीट हो गया। यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसे एग्जाम से पहले ज़रूर रिवीजन कर लीजिएगा, आपको इससे बहुत ही ज़्यादा मदद मिलेगी। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट में बताइए कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं दोस्तों आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।